महिला आरक्षण बिल पर जो अनशन किया जा रहा था वो अब से थोड़ी देर पहले खत्म हुआ है। यहाँ पर कई लोग हैं जो इस अनशन में शामिल होने के लिए हैदराबाद से आए थे। आइए उन्हीं से बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि आखिरकार इस तरीके के जो अनशन होते हैं उनका हासिल क्या होता है। क्या नाम है आपका, आप कहाँ से आए?
मेरा नाम सुचित्रा परमेश्वर है, परमेश कुमार है। मैं हैदराबाद से हूँ। हैदराबाद में मैं भारत जागृति के और ग्रेटर हैदराबाद के महिला कन्वीनर के पोस्ट में हूँ।
तो आप हैदराबाद से इस अनशन में शामिल होने के लिए आए। महिला आरक्षण बिल की बात तो बहुत से लोग करते हैं, बहुत दिनों से हो रहा है, लेकिन मौके को ले, लेकर जो है तमाम लोग इस पर सवाल उठा रहे हैं कि ईडी का सम्मन आया और महिला आरक्षण बिल याद आ गया। क्या कहेंगे?
ये तो बहुत सोचने की बात है, क्योंकि महिला बिल हम लोग प्रवेश नहीं किया। जो मोदी जी ने जब उन्हें उनका मैनिफेस्टो लगाया उसमें ही महिलाओं के लिए बिल लाएंगे, महिलाओं के लिए रिजर्वेशन दिएंगे बोल के बोल के रखा सो, तो उन्हें दिए सो बात को सफल करो बोल के हम लोग हम पूछ रहे। उसमें ईडी आने में क्या होता और सीबीआई आने में क्या फर्क पड़ता, उसमें तो कुछ फर्क पड़ने का नहीं है। और मेरा कहने का क्या है बोले तो बच्चे पढ़ाओ, बच्चों को पढ़ाओ, बच्चियों को बचाओ बोल रहे मोदी जी। पढ़ा के क्या करने का है? पढ़ के तो एडवोकेट बन रहे, लॉयर डॉक्टर्स बन रहे, इंजीनियरिंग बन रहे, साइंटिस्ट बन रहे, जो इतना बन रहे सो औरतें और नेता नहीं बन सकते। उसमें अपनों का हम लोग थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन के लिए पूछ रहे, फिर इतना पढ़ाने के लिए आप इतना आवाज़ दे रहे सो वो परसेंटेज भी दिए तो उसमें भी बढ़ेंगे अपन। वो उसमें बढ़ने के लिए उन्हें कोशिश कहीं को नहीं कर रहे, उन्हें दिए सो बात को कहीं को सफल नहीं कर रहे। इसीलिए हम लोग आए हैं और हमारा नेता है Jagruti founder Mrs Kavitha, Kalvakuntla Kavitha, उन्हें जो दिया आवाज़ को हम सब औरतें मिलके आप आगे हैं, आपके पीछे हम लोग हैं बोल के हैदराबाद से ही नहीं बारिश पूरे भारत से आई है हम लोग, वर्ल्ड से आया है। इसीलिए
पूरे भारत से आए हैं अलग अलग जगहों से। आपका क्या शुभ नाम है और कहाँ से हैं आप?
मैं ओल्ड सिटी से आई हूँ, old city in charge Tirupati Parameshwari हूँ। बोलिए।
तिरुपति से हैं।
तिरुपति परमेश्वरी मेरा है।
आपका नाम है?
अय्या, मैं मेरा नाम तिरुपति परमेश्वरी है, ओल्ड सिटी से आई मैं, चारमीनार से।
अच्छा, तो जो महिला आरक्षण की बात तो सारी पार्टियां करती हैं, लेकिन पार्टियों में जब टिकट देने की बारी आती है तो महिलाओं को सबसे पीछे वो विनिंग की बात करते हैं कि ये जीतने वाला कैंडिडेट इसी को देंगे। क्या कहेंगे, आपकी पार्टी में लागू कर रहे हैं कि भाई तैंतीस परसेंट की अगर आप बात कर रहे हैं तो आप, आपके यहाँ जो है दिया जा रहा है आरक्षण इस तरीके का?
हाँ है ना, बिल्कुल है ना। मेरा मैडम कविता का, का उद्देश्य ही ऐसा है थर्टी थ्री परसेंट महिला रिजर्वेशन लाने का है। इस वास्ते हम पूरा कोने कोने से आए ना, आप तो देख रहे हैं ना, और एक महिला उधर ठहर के क्या बात कर रहे, कैसा कर रहे, प्रति एक विषय पे बात कर रहे ना।
तो यहाँ पर सुचित्रा जी एक और बात हम कहना चाह रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, सुनिए, जब बात होती है कि हाँ महिला आरक्षण को लेकर अनशन हो गया, क्या इसका कुछ हासिल होगा कि ऐसी बात ही चलती रहेगी, अनशन ही चलते रहेंगे?
जो केसीआर जी एक राष्ट्र के मुख्यमंत्री होके उन्हें 33 परसेंट दे के सब औरतों को ये पॉलिटिकल में शामिल किया, जो मोदी जी कहीं को नहीं कर सक रहे। अब तेलंगाना के बाद लिए तो सबके वर्ल्ड में बात कर रहे तेलंगाना के बारे में, तेलंगाना कैसा बना है, जो अभी अभी सो लिया है वो राज्य, और इन लोग इतना बढ़ रहे सो वो उतना बढ़ने के कारण क्या है, वो 33 परसेंट औरतों को दिया है। जो औरत एक भाई को संभालता है, बाप को संभालता है, बेटे को संभालता है, जो राज को कहीं को नहीं संभालेगा, तो औरत में उतना ताकत है। इसीलिए केसीआर जी ने क्या कहा, औरतों को लिए तो अपना राज बढ़ेगा। इसीलिए वही निनादन से हम लोग दिल्ली तक पहुंचा है, वही निनादन से हम मोदी को कर रहे, मोदी जी को कर रहे हैं। आप भी वैसा परमिशन रिजर्वेशन देख के देखिए, हम भारत को क्या तक, कहाँ से कहाँ तक लेके दिखाएंगे बोल के।